हेलो डिश्ट्रेंट बहुत बहुत स्वागत अपनी उडिव चनल कॉमर्भी संजीब सर में और जैसा कि हम लोगों को बहुत दिनों से इंतजार था और आप लोगों के बहुत ज़्यादा कमेंट्स आ रहे थे मैसेज आ रहे थे ओफिस बौर्ट सब पर कि सर जी इंटरमीडियेट का जो ऐकॉंटेनशी का कोर्स है बिस्टिडी का कोर्स है इकोनमिक्स का कोर्स है बेंकिंग का कोर्स है वो कब से प्रारम बगरेंगे तो आखिर में आज वो महान दिन आ गया जो हम ये नोडिफिकेशन आपके लिए एंडमीशन हे तु दे रहे हैं आप लोग अगर इच्छोक हो अगर आप लोग बास्तम में इंटरमीडियेट में पढ़ाई बहुत अच्छी करना चाहते हो तो आईए हम आपका स्वागत करते हैं और हमारे साथ में आप जुड़ जाए हम आप पर लिख लिए हैं कि हमारा मुख कुद्देश क्या है क्या-क्या पढ़ाया जाएगा हमारे यह दूसरों से अलग क्या होगा इस्टी मैटेरियल में क्या-क्या होगा कैसे पढ़ाया जाएगा जो नहीं आ रहा होगा वो कैसे पूछेंगे कितावें कौन सी चलेंगी बहुत ही इस पश्च रूप से क्लियर करेंगे और अगर ये प्रसना आपके हैं तो आप लोग इन सब के आंसर इसी वीडियो में पाएंगे और एक बहुतर चैनल से आप जुड़ पाएंगे एक चीज और बताते हैं यह हमारा ओफिस को बाट सब नंबर है जहां से आप हम से जुड़ सकते हो एंड मीशन के संबंद में कोई जानकारी अगर आज बची जाए तो वो यहां से भी ले सकते हो देखो क्या होता है सबसे पहली बात करते हैं कि सबसे सस्तीवा सबसे अच्छी आनलाइन कोचिंग यह हम लेकर के आएं आपके लिए और कक्षा बारा बही ख कि जितना अच्छे से आप इंटरमीडियर्ट में पढ़े होगे आपका भैविस उतना ही उतना ही और ज्यादा अच्छा उजवल होगा जितनी आपकी नीव मजबूत होगी उतना ही आप अपने जीवन में आगे ग्रो कर पाएंगे तो हमारा मेन मकसाद है अभी तक हम B.com क के लिए online coaching दे रहे थे तो उसमें जितने भी बच्चे आते थे उनसे अगर हम सच पूछें तो यह पूछते थे कि Commerce क्या है तो वो कहते थे इसमें खाते बनते हैं इसमें क्रेविक्रे होता है इसमें बिजनिस होता वो एड़िक्रूप से परिवासा बता ही नहीं पाते थे जैसे Hindi के बारे में होती है इतिहास Google की होती है Math की होती है Commerce की भी तो अपनी परिवासा है Commerce का भी तो मतलब है लेकिन Commerce का बच्चा असलियत में यही नहीं जानता कि Commerce क्या है इसका मतलब समझते हो किसी भी टीचर ने अच्छा आपको आज तक बताया कि बिटा Commerce क्या है जब तुमको जड़ ही नहीं पता है तो फिर आगे क्या तरक्की करोगे तो इन सब चीजों में यह तो एक बात है इन सब चीजों में आपको 100% ट्रेंड करना हमारा परम करतब है हमारा धर्म है पूरी मेहनत से सिद्ध से हम तो आपके साथ में जुड़ेंगे ही और आप से भी म करेंगे और कराएंगे भी दूसरी चीज क्या-क्या पढ़ाया जाएगा तो इसके समझ में बता दूं कि सबसे पहला जो हमारा में टार्गेट है वो एकाउंटेंसी पे है ओके जिसको हम बही खाता है वह में लेखा सास्तर कहते हैं हिंदी मीडियम से हम यह सब कराएंगे क इसको अकाउंट से आप लोग बोलते हो इसमें तो 90 पिलस लाना ही लाना है एक एक नुमेरिकल सब पढ़ा हुआ आएगा थियोरी हुआ अथवा वाले भी कोश्चन गारंटी है यह वीडियो हमारा पूरा सेब करके रख लेना जब एक्जाम हो इसके बाद में अगर कहीं पर कुछ भी छूट जाए तो हमसे सिकायत करना क्या-क्या पढ़ाया जाएगा यह चीज इसपर हो चुकी है आपको मैं कॉमर्स के ही सब्जेक्ट पढ़ाऊंगा जिसमें एकाउंटेंसी है बिजनिस इसड़ी है बैंकिंग है और एकुनमिक्स है ओके और हमारे यहां दू बुक्स को कलक्ट करके बहुत अच्छे PDF नोट्स बनाए गए जो हर जगए पनी मिलेंगे बुक्स से बहुत ज्यादा इजी लंगेज में है दूसरा जो नुमेरिकल की सीरीज है हमने कई बुक्स से उनमें से जो अच्छ अच्छ नुमेरिकल से उनको निकाल लिया है इसके और जो result आया है पहले के बच्चों का जरा आप भी display पर देखिए हमारे यहाँ पर जब B.com में इतना high result जाएगा तो फिर intermediate में तो और जदा high result जाएगा तो यह आपको हमारे साथ में एक विश्वास के साथ में जुड़ना होगा ओके और इसके बाद में steady material में क्या-क्या होगी PDF notes होंगे इसके बाद में model paper होगे okay model paper होंगे practice set होंगे okay practice set के बाद में जो आपके old paper है ठीक है भो भी हम आपको provide कराएंगे और इसके साथ साथ में important है ठीक है भो भी हम कराएंगे और इन सब के साथ साथ में आपको live class recorded class ठीक ये सब चीजे मिलेंगी मतलब पूरा हमको क्या करना है कैसे क्या करना है ये सब जिम्मेदारी हमारे उपर है दूसरी चीज कैसे पढ़ाया जाएगा देखो जब आप लोग interested होंगे आपको एक अच्छे teacher की जरूरत है तो आपको हमारे यहां पर join करने के लिए इस WhatsApp नंबर पर entry के लिए अपना नाम, address और class भेजना होगा जहां से हमारी जो team है हमारी जो office के लोग है वो आपसे संपर्क करेंगे आपकी जो fees है वो online जमा करा करके एक WhatsApp गुरूप में हम सामिल कर लेंगे एप पे हम आपको इसलिए नहीं पढ़ाएंगे तो कि एप पे बीटा खर्चा बहुत ज़्यादा होता है एप पे जो charge है वो ज़्यादा लगता है लेकिन हम यहां पर सबसे कम fees में सबसे सस्ता इसलिए हमने लिखा है कि सबसे सस्तीव है सबसे अच्छी ओके अच्छा तो पिश्च सीमा तक जो भी हम लोग डिसाइड करेंगे उनमें से जो सुरूवाले एंडविशन है उनमें 50% तो फीस में बैस ही चूटोगी तो यह समझ लीजेगा कि आपके लिए जब फीस जमा हो जाएगी एक WhatsApp गुरूप में हम एड़ कर लेंगे और PDF नोटस आपके WhatsApp पे ह सेंड कर देंगे और उसी गुरूप पे डेली किलास का लिंक आएगा पूरा जो कोर्स है वो YouTube पे बिटन नहीं होगा क्योंकि YouTube पे सारी चीज़े हम आपको नहीं सिखा सकते हैं हमारी कुछ अपनी मजबूरियां है यहाँ पर जितना स्टाफ है वर्क कर रहा है उसका भी ख पड़ाने के बाद में किसी के कोई डॉट सबसे ही नहीं और जो नहीं पिया रहाँ होगा तो उसके لिए आप प्रफ जरूर्ब पर त contract करने के शुरूरत नहीं है और अगर नहीं भी पर्चेज करते हो तब भी कोई दिक्कन नहीं है क्योंकि हमारे यहां से जो भी study material है बहुत अच्छे तरीके बाला वो आपके लिए provide कराया जाएगा तो फर्क नहीं पड़ता है क्योंकि किताबों में आइट्रों के विचार है और यहां पर भी तो सब टीचर ही है जो अपना वो दे रहे हैं तो इसलिए किताबों की टेंशन बिल्कुल नहीं लेनी है इसके लिए बच्चे बहुत ज़्यदा परिसान होते हैं जो नुमेरिकल्स हैं वो हम आपके लिए खुदी इतने अच्छे तरीके से बताएंगे कि जो आपकी किताबों नुमेरिकल्स होंगे वो अपने आप देखो जब सीख गए तो फिर सो परसेंट अपने आप करते हुए चले जाओगे पढ़ने का समय कितना होगा जो आपके लिए एक गूर्प में सामिल करते हैं ठीक है इस गूर्प में जब आपको सामिल करेंगे तो जितने यह बहुत हैं इसी पर हम सेंड करेंगे बहीं से तो आप जोईन करोगे अब अगर आज आप कहीं चले गए आज क्लास नहीं देख पाए आज अगर लाइब क्लास पाँच बजे था और आप नहीं देख पाए तो कल आपको जब टाइम मिले तब देख लीजे क्योंकि उसका लिंक है वो गुरूप पे बना रहेगा इसलिए कुछ भी छूटता नहीं है दूसरी सबसे वड़ी बात क्या है यह जो गुरूप है इसमें सारे क्लास के लिंक एक्जाम तक पड़े रहेंगे तो चाहें दस बार देखो चाहें बीस बार देखो यह सब सौफ्टवेर से कं आएंगे जो लोग फीज पे करके हमसे जुल रहे हैं अगला है फीज कितनी बाग कैसे जमा होगी बहुत ज़्यादा यह प्रसंट पूछा जाता है तो फीज बीटा सुरू में 50% डिसकाउंट होगा ओके और इसके बाद में फीज बढ़ जाएगी तो जाहिर सी बात है कित तो वहाँ से जमा हो जाएगी आप सायवर कैफे से जमा कर सकते हो चाँचा टाओ मामा भkolकिसे भी जमा करा सकते हो उसका oc क्रिंस और आपके जो नंबर आपको एड़ कराना है उसके माध्यम से बहजना होता तो कोई ऐसी दिक्कत नहीं होती है ठीक है अगला है और दूसरी चीज बता दें पहली प्राइटी हमारी फीस नहीं है लेकिन हम फ्री इसली नहीं करा पाएंगे क्योंकि यहां पर क्या है कि जिन बच्चों को पढ़ना है बास्तब में जो लोग बास्तब में पढ़ना चाहते हैं तो उनकी संख्या एक निश्यत होती है तो हम केबल उनी बच्चों को जोड़ना चाहते हैं जिनको जीवन में कुछ ना कुछ बनना है ओके और अगला है कोई दिक्कत या समस्या तो नहीं होगी, कोई समस्या नहीं होती है, बच्चे डरते हैं, नए नए होते हैं, बच्चे डरते हैं, सोचते हैं, पता नहीं क्या होगा, अच्छे सचा टीचर बिटा आउनलाइन आचुका है, और आनलाइन जो सबिधाएं हैं, पहले के फिक्चा बहुत बहुत बेतर हो चु है वो उसको मैनेज करेगा बुझ जिम्मेदारी हमारी होगी और हमें अगर बेहतर दंग से पढ़ाना होगा तो आगे तक आपको जोड़ के रखना है तो फिर समस्य क्यों आने देंगे अगर समस्य आएगी तो फिर आगे और बच्चे हम से कैसे जोड़ पाएंगे और इसके देंगे इंगे सिर्फ एक बार लेकिन जब तक आपको फैनल एक्जाम नहीं हो जाएगा तब तक आपके साथ मतूड़ेंगे मारद लशने करते रहेंगे आपको दूसरे बच्चों से बेहतर बनाते रहेंगे इसके बादaning बोर्ड की copy कैसे लिखें यह बहुत most important है क्योंकि बोर्ड में क्या होता है बहाँ पर ना तो हम होते ना आप होते हो ना आपके teacher होते हैं ओके बहाँ पर सिर्फ हमारी copy ही present करती है कि हमारे अंदर कितना knowledge है तो यह कुछ बोर्ड की copy लिखने की tricks होती है कुछ तरीके होते हैं जो हम आपके लिए सिखाएंगे उन तरीकों की माद्यम से उन tricks के माद्यम से अगर आपके number 60% आ रहे होंगे तो वो बैसे ही 80% convert हो जाएंगे क्योंकि लिखने का तरीका जो headings होती है जो जहाँ पर marks मिलते हैं बहाँ पर चार पंच लाइने इस तरह की हम बहाँ पर लिखवाते हैं कभी निसकर्स के रूप में कभी important कभी स्पश्टी करान हैं तो इस तरह से copy check करने बाले पर एक जो effect है वो बिल्कुल अलग से जाता ह तो यहाँ पर copy लिखने का जो तरीका है वो हर बच्चे को नहीं आता है जो टॉपर बच्चे होते हैं वो क्या करते हैं वो कहीं अलग से पैदा हुए हैं वो उनके लिए कुछी जैसी सिखाई हुई होती हैं जिनका वो इस्तेमाल करते हैं बले किसी प्रसन का answer आपको आ र कट चंदन से होई अगर जरूष से जादा कोई व्यक्ति किसी भी काम में अगर अपना मन लगाता है काम करता है मेहनत करता है उसके प्रडाम तो अच्छे ही मिलते हैं और मैंने कहवत कहीं है कि वो ब्रक्ष कभी नहीं गिरते हैं तूफानों में जिनकी जल मजबूत होती ह और वो चात्र कभी नहीं डरते हैं इमतानों में जिनकी पकड़ मजबूत होती है तो पकड़ बनानी है हम लोगों के लिए पूरे कोर्स पर ओके मैं सलाबस पहले ही सही दे चुका हूँ और इसके इस वीडियो के डिस्करप्शन में सलाबस है भी आप सबसे पहले अपना स बच्चों में सिर्व रहना है जो पढ़ने में अच्छे हैं जिनका मकसद पढ़ने में है और दूसरी चीज़ यह है कि जितना हम आपके लिए बता रहे हैं विस्वास के साथ हम तो कई जो बैच है उनको पास आउट करा चुके हैं तो हम लोगों के पास में अपना बिलता था जिनको दूसरों का प्रायओवया समझ में नहींाता था तो इस वीडियो के डिसक्रपशन में तीन-चार वीडियो हैं जिनको आप देखिए जो पहले क्लास की वीडियो पतरी ildît वो सोचता है कि मैं कुछ कर नहीं पाऊंगा तो बों सबसे आगे निकलते हैं क्यों की जहां से हम मेस्त करने लगते हैं टो जाहिब सी बात है कि मेनत का जुपल है लोगों ने कहा मीठा होता है तो मानदे है की अच्छा होता है आने वाला समय जो होता है वह सबसे पहले आप याद करने का सीखने का जैसे हमारे तीचर्स ने हमको सिखाया आज हम आपके लिए सेवा दे रहे हैं ठीक उसी परकार से आप हमारे साथ चुलिए हमारे साथ एक मिसाल कायम कीजिए और यह चीज बता दे कि पूरे इंडिया में चाहें कहीं से भी आप इस क्लास को देख रहे हो पूरे भारत में अब NCRT जो कोर्स है वो लागू है तो जहर सी बात है कि हिंदी मीडियम का कोई बच्चा देश के किस बात नहीं है यह क्लास यहां तक आपने देखा आपका बहुत बहुत आभार और हमें एक निश्यत सीमा तक ही बच्चों को जोड़ना है काफी बच्चे एडमिसन ले चुके हैं ओके और उनकी जो जिम्मेदारी है वो पूरी हम उठाएंगे तो मिलते हैं एक्स क्लास में तब तक के लिए बाई बाई